इस निया नियन गोर बार हो गोरिया चान के जुरिया यह क्या है बईया यह BBC बॉक्स है BBC बॉक्स यह बया हराता बहुत है नमस्कार मैं हूँ गायक मनोहर सिंग आज है 2030 का आखरी दिन यानि 2024 शुरू होने वाला है 31 दिसंबर का यह दिन है और आज मैं जा रहा हूं गोरखपुर प्रोग्राम में तो आप सभी का मेरे इस ब्लॉग में स्वागत है 2023 का आखरी समय और 2024 का शुरूआत बड़ा ही स्पेशल होने वाला है तो हमारे इस ब्लॉग में बने रही है स्वागत है आप सबी का मम्मी खाना येस माता जी इस साल का तुम्हारे हाथ से ये मेरा आखरी भोजन है अब फिर 2024 में नए सिरे से हम आप से नए नए पक्वान खाते रहेंगे और आपका प्यार पाते रहेंगे मेरी गल्लू मम्मा तो आज हमारी साथ है राणा बाईया इधर राजयस्वर है जो अजी को अजार तेईष्ट को गोरगपूर बारदर पर छोड़ की बाभा रिचस को नेपाल में एंट्री दे रहागा बीयार होते हुए बाइया नेपाल होते हुए बाया नेपाल फुर्ञिया जादा सब्सक्राइब करें और बड़ा खुबसूरत यह सोने की चुनोटी यह किटकेट मैंने मम्मी के लिया है ताकि नए साल में मैं अपने माता जी को कुछ गिफ्ट करूं और रात में तो नहीं रहूंगा क्योंकि 31 तरीक को मेरा रात में प्रोग्राम रहेगा तो मम्मी को बुल तो यह साल की शुब कामना हमारे तरफ से आपको यह गिफ्ट प्यारा सा यह था क्यूंक है अब आधा जिए अब नहीं सान मुला का थोगी गाइस बाए गाइस बाए करिया पीता जी अधिका और बाए आधा बाए पापा जी इस बोलिया संकर भगवान की जय है अब मतलब भर लेना चाहता हूं कि इस कायरिकर में मेरे साथ अलका भी है अलका गई है अपनी नानी के घर मतलब मनी मम्मी के साथ वो आ रही है अभी मतलब गुरकपूर तो मैं गुरकपूर उनको रिसीव करूंगा फिर उसके बाद हम प्रोगाम में है हम लोग आ गया भी माउ तो अपने मुखे मंत्री जी योगी आधितिनाजी के शहर में हम लोग आ गया है यह दिखे ट्राइब पीक रूल को आम फॉलो कर रहा है यह जो नविगेशन वाली हमारी साली है यह अम गोरकपूर में गुसे हैं तब से मतन चिकन शूक रहरही माराजी के छत्र में यह नाम लिना उचित है इसको यह लोकिश्ची पास्ट चिकन शॉप फीर ची चिकन सब्सके माई हो अल्यारा तुमको साली हो साली के तरह रहो कि यह दे खिए फोन आगी आलका का पॉचियाई अप ठीक है हम इस्टेशन के बगल में रुके हुए है तो जैसे आई एक तो हाँ आई यह तो हम आपके पास आएंगे आपका स्वागत है यूपी में आजई यह है महाराना प्रताब चौरहा और महाराना प्रताब जी की मूर्ति लगी हुई है यह गोरकपुर रेल्वे स्टेशन गेट नंबर छह पर आप सभी का स्वागत है हालो वेलकॉम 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 बोरा बस्ते लगे सवाई है यह आपके क्या आल चाल खुश रही है अरे आई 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 खुश रही है ठीक है यह एलका सिंग पाड़ी यादे की आई है इनको हम इस चेशन से रिशीव कर लिए है और इस साल का आखरी जो पल है जो समय चल रहा है वलका के साथ पीते का हमको नहीं लग रहा था ज्योंकि यह गई थी अपने मैया के पास मतलब पिंदानी के पास और मम्मी के पास तो लीजिए फाइनली हम लोग आ गये अमबेश चुरू करेंगे यह है हमारी सबसे प्यारी विमला भावी यानि बेवी भावी और आज का इतना खुबसूरत आयोजन बेवी भावी नहीं किया है आज 31 है नियो यह सेलवरेशन साथ में बेवी भावी का जनम दिन भी है तो दोनों पार्टिया एक साथ होगी यह एक कि लोग मित्र दोस फ्रेंड सरकल के सभी लोग 31 को इंज्वाई खूब इंज्वाई करते हैं अच्छा अनका गारी है और इसके मैं ठोटा सा बहाव में जाते हूँ करें है कि अच्छा वादा करें है कि दैप के लिए प्लाइब करें जोद और दाली करें जिद्रें लोग किया बाटें हुए और यह चोटों है कि एक चीज तो है कि बेभी बावी बैंकोग में जरूर रहती है उन्हें बंचों को दाइंकोग पढ़ाया निकारा है लेकिन इनके बच्चों में जो संस्कार है जो प्यार है वो हिंदुस्तानी है भारती है इसके लिए मैं चाहता हूं कि जोड़ातानी बैंक के लिए और छोटों के लिए बचना चाहिए देली खलक शर्माथी शर्माथी जोड़ा रहा हूं कि जो तसरी असली बचना चाहिए आप सभी बड़ों को मैं प्रणाम चोटों को प्यार नया साल बहुत-बहुत मुबारक हो आप सभी को और धन्यवाद जो आपने आया अपना इतना कीम्ति वक्त मलब करके मेरे लिए आया साथ मेरी जो गेट तोगेधर होती है ये मेरे लिए सारे तोपाओं से ज्यादा कीम् आपको तुम्हें क्या बोले हूं कि एक बादी कहने पे आपने बोला है ये बावी जी कहां मिले है थैंक ये सो मुच बिटा मैं इस बच्चे को बहुत साल से जानते हूं बिटा अलका बगुल में या अपर आईये उपर आईये लब यू या बहुत-बढ़ी आप सब कुर अरे सुपर्ब आप दोनों इतनी स्वीट कपल हो कि रंग जमा देते हो भीड चाहे सौ की हो हजार की हो आप लोग के लिए कोई फर्ट ने पड़ रहा है कि विटाप इस धर्ती पर सूरत और सीरत खुबसूरत वाली लोग बहुत कम है जिन में से बेविभावी एक है 2023 का सांदार समापन और 2024 की शांदार और खुबसूरत सुरुवात इस से बेतर क्या हो सकता है मैं महादेव से भोले नाथ से सभी देव देवताओं से प्रात्ना करता हो कि हमारा जीवन आप सभी का जीवन हमेशा सुखी रहे सम्रिद रहे और महादेव की कृपा हमेशा बनी रहे